नमस्कार, आपके साथ मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं Jammu Ladakh vision. Grief department की बात अगर करें हम तो काफ़ी पिछले काफ़ी समय से जो सुर्खियों में है। अगर हम बात करें खासकर इश्तिहारी पंचायत से, जहां पर पिछले आठ से दस सालों से जो है रोड जो है का काम जो है लगा हुआ है, जिसकी हालत जो है आप आप लाइव विजुअल्स में मेरे साथ में देख रहे देख पा रहे होंगे कि किस तरह से किस कदर से इस पे काम हुआ है इतने वर्षों में और क्या हालत इस रोड की आज की डेट में है। आपको बता दूं कि अभी मिंदल यात्रा भी जो है वो चल रही है। सैकड़ों श्रद्धालु प्रतिदिन जो है वो मिंदल की ओर जो है इसी रास्ते से जाते हैं और माँ मिंदल वाली के दर्शन जो है करते हैं। और ऐसे में जिस तरह से रोड की हालत बनी पड़ी है, इसमें कितना जो है लोगों को मुश्किलातों का सामना करना पड़ रहा होगा, वो आप लाइव विजुअल्स के माध्यम से भली भांति देख पा रहे होंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से ये रोड जो है जगह जगह पर जो है इसमें कीचड़ बना पड़ा हुआ है, कहीं सोलिंग का काम जो है इस पर किया नहीं गया है, जिस वजह से जगह जगह गाड़ियों को फंसने का जो है डर लगा रहता है। पानी को निकास के लिए कहीं ड्रेनेज सिस्टम जो है नहीं बनाया गया, वो रोड पर ऐसे ही खुला छोड़ दिया गया है, जिस वजह से जो है मलबा जो है इकट्ठा हो जाता है रोड पर और गाड़ियों को फिर से फंसने में या फिर स्लिप होने के जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। ग्रिफ डिपार्टमेंट ने पिछले सात आठ वर्षों में जितना भी कार्य किया है वो सारा का सारा आप इस लाइव विजुअल के माध्यम से आप देख पा रहे होंगे। हालांकि अगर इस रोड की हम बात करें तो ये आज से लगभग तीन चार साल हो रहे हैं इसको खोल दिया गया है लोकल गाड़ियों के लिए, लेकिन फिर भी इस पर ना तो कोई सोलिंग का काम किया गया और ना ही इसको अच्छी तरह से मेंटेन रखा जाता है। ग्रिफ डिपार्टमेंट आखिर वहाँ पर कर क्या रहा है वो हमारे समझ के बाहर है। अगर हम बात करें तो सैकड़ों लेबर भी इस एरिया में जो है लगाई गई है, लेकिन फिर भी जो है इस रोड की जो है खस्ता हालत है। जहाँ भी प्रोटेक्शन के काम इन्होंने वहाँ पर किए गए हैं उनको बिल्कुल ही ऊपर ऊपर से किया गया है और जैसी बारिश या पानी कहीं लगता है तो वो डंगा जो है वो ढह जाता है और फिर से रोड की हालत जो है खस्ता हो जाती है। जितना भी मलबा ग्रिफ डिपार्टमेंट ने यहाँ पर फेंका, ऊपर से नीचे रोड, नीचे से उससे नीचे रोड में, और ये मोड़ों पे ऊपर से मलबा नीचे के लिए फेंकते हैं, जिस वजह से सारा का सारा जैसे बारिशें होती है तो सारी की सारी पस्सी जो रोड पे आ जाती है और रोड जो है वो बिल्कुल उसकी हालत जो है खस्ता हो जाती है। फ़िलहाल ना तो प्रशासन और ना ही ग्रिफ डिपार्टमेंट इस पर जो है जो है ध्यान दे रहा है, जिस वजह से लोकल लोगों को तो मुश्किलों का डेली सामना करना ही पड़ता है। अपितु जिस वजह से आज जैसे कि आप जानते हैं कि मिंधल यात्रा भी चल रही है, ऐसे में यात्रियों को भी काफ़ी जो है परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि बाहर के लोग आते हैं और उनको इस रोड की हालत के बारे में पता नहीं है। ऐसे में कम से कम प्रशासन को चाहिए कि इस एक एक डेढ़ महीने जब मिंधल यात्रा के लिए यहाँ से ज़ोरदार रश रहता है, उस टाइम पर ग्रिफ डिपार्टमेंट को इस रोड पर समय समय पर जो है इसकी सफाई, इसको जो पानी को जो निकास का रास्ता और साथ ही साथ कम से कम यहाँ पर सोलिंग की जाए, ताकि इतना जो है यहाँ पर कीचड़ ना हो, जिस वजह से गाड़ियों जो है फंसने या स्लिप होने का खतरा ना रहे। फिलहाल हम प्रशासन से उम्मीद कर इस रोड पर जो है अपना जो है ध्यान केंद्रित करें, इसको प्राथमिकता दें, ताकि इस रोड को मेंटेन किया जाए और यात्रा जो है मिंधल यात्रा वो भी स्मूथली चले और लोकल लोगों को भी मुश्किलातों का सामना न करना पड़े। फिलहाल ऐसी खास रिपोर्ट्स देखने के लिए आप Jammu Ladakh vision के साथ बने रहे। हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।